हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि बहुत अच्छे हैं। आज है new moon और गाइस मैं दो दिन से आपके लिए रीडिंग नहीं लेके आई हूँ, उसके लिए सॉरी, क्योंकि मैं बाहर हूँ और मेरे को एडजस्ट करना पड़ता है, क्योंकि ऐसा होता है जब हम किसी के घर में होते हैं। ओके, तो इसीलिए मैं आपके लिए रीडिंग नहीं लेकर आ पा रही हूँ, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ और बिल्कुल करती रहूँगी। आज है new moon तो बनता है। देर ना करते हुए मैं क्यों बात कर रही हूँ इतनी देर ना करते हुए बताती हूँ कि आपके partner क्या सोच रहे हैं new moon पर। बनता है ना, new moon पर आपके partner क्या सोच रहे हैं, कैसी एनर्जी, चलिए देखते हैं। ओ क्या कहेंगे माइकल, प्लीज़ हेल्प मी। मेरे जो व्यूवर्स उनके partner की एनर्जी कैसी है। Okay, love, my, oh my god, nice, okay, and chivalry. Okay, bottom of the deck है लाइफ पर्पस। बिल्कुल आपके partner समझ रहे हैं कि मेरा लाइफ पर्पस है आपके साथ, और आपके साथ एक बहुत प्यारा एक, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन, बहुत ही एक गहरा प्यार वो समझ रहे हैं। उन्होंने कुछ लोगों के partner हैं, उन्होंने नसीब पे भी छोड़ रखा है इस कनेक्शन को। मैं बता दूं, आपके partner जो है ना, कुछ लोगों के partner आप जैसे भी रेजोनेट करती है आप देखिएगा, बहुत से लोगों के partner ये रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट्स, यानी कि जो भी आपके बीच में उनके बीच में मतभेद हुए वो मतभेद आप मिटाना चाहते हैं और आपके साथ कहीं ना कहीं डेट पे जाना चाहते हैं। सच बता रही हूँ, आपको बहुत इनोसेंट समझते हैं, बहुत प्यारा समझते हैं। अगर आप स्पिरिचुअल कनेक्शन में है ना, यानी कि आप ट्विन फ्लेम है या सोलमेट कनेक्शन में है, तो गाइज आपके partner आपको बहुत प्यार करते हैं। आप जैसी एनर्जी देंगे आपके partner भी वैसी एनर्जी आपको देंगे। और ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन होता है। आप ये मत समझिए फिजिकल लेवल पर आपको वो एज अ पर्सन आपको सोचते हैं कि नहीं वो का, ऐसा है वैसा है तो मैं प्यार नहीं, नहीं, उनकी हायर सेल्फ आपको प्यार, बहुत प्यार करते हैं। उनकी सोल कनेक्शन होता है, उनकी सोल आपको कभी नहीं भुला सकती, इतना बता रही हूँ। अच्छा, सेक्सुअल फ्रीडम, बिल्कुल वो आपके साथ एक तरह की इंटीमेसी की यहाँ पर है, फिजिकल इंटीमेसी की यहाँ पर एनर्जी है। आपके साथ कहीं बाहर जाना चाहते हैं, डेट करना चाहते हैं, आपको गिफ्ट देना चाहते हैं। आपके partner आपको समझ रहे हैं, क्यों समझ रहे हैं? आपसे ये कार्ड क्यों आया है, लव का कार्ड ये क्यों आया है? क्योंकि आप अपने आप से प्यार करने लगे, आप अपनी तरफ को ध्यान देने लगे हैं, आप अपनी ग्रोथ पे ध्यान दे रहे हैं, आप अपने partner को चेज करने की बजाय अपनी ग्रोथ पर ध्यान दे रहे हैं, अपने आप से प्यार करते हैं, तो आपके partner ऑटोमेटिकली आपके लिए ये एनर्जी है। आपके partner भी इस चीज़ को समझते हैं कि आप अपने आप से प्यार करने लगे हो, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट रखने लगे हो, अपनी ग्रोथ पे काम कर रहे हो, उनको परेशान नहीं कर रहे हो, उनको स्पेस दे रखा है आपने, आपको वर्दी समझते हैं, अपनी एम्प्रेस समझते हैं। कुछ लोगों ने अपने इस सरेंडर कर रखा है कि देखो जो चाहते हैं वो आपसे बात करना, बिल्कुल शादी करना चाहते हैं या आपसे इस कनेक्शन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो उन्होंने क्या कर रखा है, इस कनेक्शन को क्या कर रखा है, सरेंडर कर रखा है, भगवान पे छोड़ रखा है। तो आप लोगों को भी जब आप सरेंडर करके आगे बढ़ गए तो आपके partner ने भी ये सरेंडर कर रखा है और आपके लिए सोचते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जो भी पास्ट में उनके साथ आपकी लड़ाई झगड़े हुए हैं वो लड़ाई झगड़े वो दूर करना चाहते हैं, ठीक है।
तो वो लड़ाई झगड़े जब दूर कर लेंगे, यानी कि उनके अंदर की जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो भी पास्ट को लेके, पास्ट में आपके साथ जो भी मतभेद हुए थे, उस चीज़ को वो अपने अंदर से रिलीज करते हुए नजर आ रहे हैं new moon पे। एक सेकेंड, तो ये एनर्जी है, बहुत भी ब्यूटीफुल एनर्जी है और बिल्कुल इस चीज़ को वो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, चीज़ों को, कनेक्शन को समझते हैं वो। जैसे new moon आता है, new moon पे भी कुछ चीज़ें रिलीज होती है, आप लोग भी रिलीज करें, ट्रिगर मिल रहे होंगे कुछ लोगों को। तो ये जो चीज़ें हैं ना सरफेस होती हैं और आपके फैमिली मेम्बर से किसी से भी कुछ भी हो सकता है। काफ़ी आप परेशान, मेरे को यहाँ पे मेरे व्यूवर्स हैं और मेरे को मेरे को एनर्जी उनकी पिक हुई है यहाँ पर, बहुत ही नमनेस आप लोगों के अंदर मेरे को दिखी। तो ये जो चीज़ें आपके अंदर से बिल्कुल रिलीज़ हो रही हैं और ये रिलीज़ होंगी, इनको रिलीज़ कीजिए, ठीक है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सरेंडर कर दीजिए ईश्वर पे। आपके partner भी ये कॉन्फ्लिक्ट्स जो आपके बीच में है वो दूर करते हुए दिख रहे हैं। दूर करना यानी कि आ, आपसे अगर कुछ लोगों की बातें हो रही है तो प्लीज़ उनको समझाइए और उनको जो एक हल्कापन महसूस होगा, एक वो फ्री फील करेंगे, अपने आप को रिलैक्स फील करेंगे, ठीक है। आपके साथ आपको वर्दी इसलिए समझते हैं क्योंकि आप कुछ भी कर सकते हो। पहले आप को लगता था अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं था, लेकिन अपने पार्ट आप जब अपनी ग्रोथ करते हैं ना तो आपके partner को आप पर एक प्राउड फील होता है कि यार ये मेरा कनेक्शन है, ये ऐसे कैसे हो गया, इतना चेंज कैसे आ गया इसके अंदर, ठीक है। और बिल्कुल वो जानते हैं कि ये प्यार है, तो ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है और आपके साथ डेट करना चाहते हैं गाइस। आपको बहुत अच्छी फीलिंग है उनके अंदर आपके लिए, ठीक है। सारी परेशानियां दूर हो रही हैं आपके और धीरे धीरे होंगी। अगर आप ग्रोथ करेंगे तो बिल्कुल ये ये चमत्कार दिखेगा। मिरेकल्स तो रोज़ ही होते हैं। टैरो से देखती हूँ एक मिनट, क्या होता है, क्या आता है, क्या एक्शन लेंगे। और बिल्कुल ये विक्ट्री चाहते हैं, इस कनेक्शन में विक्ट्री चाहते हैं आपके partner. बिल्कुल आपको बहुत ही बहुत ज़्यादा दिल में उनके जो प्यार है ना वो बहुत ही ज़्यादा है, एक मैच्योरिटी है उनके अंदर आ गई है आपको लेके। हम्म और मेडिटेशन करते हुए नज़र आ रहे हैं क्योंकि वो भी चाहते हैं कि आप यूनिवर्स से कनेक्शन उनका हो रहा है एक तरह से, बहुत स्पिरिचुअल मेरे को दिख रहे हैं यहाँ पे आपके partner. स्ट्रेंथ में है, बिल्कुल पावर में है, अपने पावर में आ रहे हैं। और इस कनेक्शन में देखिए आपको अपनी एम्प्रेस समझते हैं, और क्या बोलूँ, मैंने बोला आपको अपनी एम्प्रेस समझते हैं और इस कनेक्शन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। यस, कुछ ना कुछ गिफ्ट, यहाँ पे भी शिवलरी का कार्ड है, कुछ ना कुछ गिफ्ट, कॉल, मैसेज आपकी तरफ आएगा गाइज। और यस, इस कनेक्शन में हीलिंग हो रही है, चल रही है यूनिवर्स की तरफ से। और आपके partner एज अ स्टार आपको फील करते हैं अपनी लाइफ में। अपने विश, आप उनकी जो विश है वो कौन है, आप हैं, ठीक है। और क्या है, बिल्कुल पैशनेट है आपकी तरफ, ठीक है। और इस चीज में बहुत मेहनत करते हुए मेरे को दिख रहे हैं इस कनेक्शन में, और विक्ट्री चाहते हैं। और क्या चाहिए, और देख लेती हूँ एनर्जी ओरेकल से क्या आता है। म्यूचुअल में देखूँगी एनर्जी ओरेकल से आप लोगों के लिए। म्यूचुअल एनर्जी आई है एक्शन। आप लोगों को भी एक्शन लेना अपनी लाइफ में, प्रैक्टिकल प्लान जो भी आपने आ, आ, क्या कहते हैं सोचे हैं, आइडियाज़ हैं, उन पर आपको काम करना है, एक्शन में आना है, ठीक है। आपकी सोच भी बहुत पॉजिटिव वे में कनेक्टेड है, आप यूनिवर्स से कनेक्शन आपका बन रहा है, आपके partner का भी बन रहा है। आपके partner की सोच भी बहुत पॉजिटिव होती जा, जा रही है और आपकी भी होती जा रही है। आपके partner और आपके बीच में जो भी कनेक्शन है, जो भी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, उनका उसका असर आपके partner की लाइफ में भी हो रहा है। उनकी हायर सेल्फ भी क्या हो रही है, आपके बारे में सोच रही है। क्या सोच रही है कि ये कनेक्शन क्या है, बहुत ही गहरा है, काफ़ी अटैच है आपके साथ, और अबंडेंस तो उनकी लाइफ में आ रही है, फ्रूटफुल रिजल्ट्स आउटकम उनकी लाइफ में अब दिख रहे हैं आपके partner की और आपकी भी, ठीक है। डोर टू स्पिरिट बिल्कुल एंजल्स उनके साथ एक पॉजिटिव चेंजेस उनकी लाइफ में आ रहे हैं। ट्रिपल फाइव यहाँ पर दिख रहा है। देखो परेशानियाँ तो होंगी कुछ चीज़ें सुधार करने में, लेकिन उसका जो रिजल्ट आएगा वो बहुत ही ब्यूटीफुल होगा गाइस, ठीक है। इसीलिए triple five double five double five five number आपको दिखता होगा। वो इसीलिए दिखता है कि एंजल्स आपको पहले चेतावनी दे देते हैं कि आपकी लाइफ में कुछ चेंजेस हम लेके आना चाह रहे हैं, बी प्रिपेयर्ड, है ना। उसके लिए आपको थोड़ा सा परेशानी से भी गुजरना पड़ सकता है। तो एंजल्स आपको पहले ही बता देते हैं। और ये जो आउटकम होगा बहुत पॉजिटिव होगा आप लोगों के लिए, आपके partner के साथ भी ऐसे ही हो रहा है कुछ, है ना। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है। और काफ़ी तकलीफ़ तो होती, थोड़ी सी तकलीफ़ होती है, लेकिन इतनी तकलीफ़ भी नहीं होती जितना आ, समझ रहे हैं आप। बट थोड़ी सी मेंटली आप डिस्टर्ब हो सकते हैं, लेकिन उसको बिल्कुल पॉजिटिव वे में लीजिएगा। वो पॉजिटिव जो थॉट आपकी होंगी कि जो भी पॉजिटिव आउटकम होगा वो मेरी तरफ आ रहा है, मेरी लाइफ में आ रहा है, एंजल्स भेज रहे हैं, यूनिवर्स मेरे साथ है, तो बिल्कुल आपके लिए बहुत अच्छा होगा, एफर्टलेसली आपके लिए बेनिफिशियल होगा वो आउटकम, ठीक है। बिल्कुल मेडिटेशन की आप लोगों को ज़रूरत है, आपके partner को भी ज़रूरत है मेडिटेशन की। कहीं ना कहीं partner आपके एंजाइटी में है तो बिल्कुल आपको लोगों के लिए एडवाइस है, ये गाइडेंस है कि आपके partner आपसे बंधे हुए हैं। ऐसा मत समझिए कि कनेक्शन मेरा ही है, मैं ही हूँ, एक तरफा वन साइडेड लव है, ऐसा नहीं है। एंजाइटी में है आपके partner तो बोला आ, आ, आप लोग भी आ, कहीं ना कहीं एंजाइटी में मेरे को दिख रहे हैं क्योंकि New moon है गाइज। तो क्या गाइडेंस है, हीलिंग कीजिए अपनी, ठीक है। अपनी हीलिंग करनी है आपको और मेडिटेशन करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एंजाइटी से दूर रहिए, होती है पर इससे बाहर निकलिए। ऑल टाइड अप, आप बंधे हुए हैं अपने partner से, आप एक दूसरे से बंधे हुए हैं गाइस। इससे भी गाइडेंस ले लेती हूँ।
देखा, it's time to take action. Action का कार्ड यहाँ पर आया था, मैंने बोला एक्शन लेने की ज़रूरत है आप लोगों को। किसी भी लाइफ के एरिया में अगर आपको एक्शन की ज़रूरत है, अगर आप बैठे हैं ऐसे ही, तो बिल्कुल एक्शन लीजिए। What do you need to release, आपको क्या रिलीज करना है? Let go करना है, बिल्कुल new moon है, आपको रिलीज करना चाहिए गाइज। रिचुअल कीजिए, कुछ भी है और लिखो और आ, उसको बर्न कर दो और ब्लो कर दो यूनिवर्स में। Don't let pride get in your way. अगर आप थोड़ी सी भी ईगो अगर आप रखते हैं तो उसको बिल्कुल रिलीज़ कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि जो भी देता है ईश्वर ही देता है, हमें उस पर बिल्कुल भी घमंड नहीं करना है। It's time to release negativity. ये बार बार कार्ड आ रहा है, क्या रिलीज़ करना है आपको, आप देखिए। और नेगेटिविटी जो भी है, टाइम है ये नेगेटिविटी को रिलीज़ करने का, ठीक है। और देख लेती हूँ क्या एडवाइस है। Have faith in your dreams, बिल्कुल अपने सपनों पर विश्वास रखिए, वो पूरे होंगे। आप ट्रांसफॉर्म होके जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपकी ग्रोथ होगी, यूनिवर्स आपके साथ है। A win win outcome in is forecast, बिल्कुल आगे का जो भी टाइम है वो बिल्कुल जीत का है, विक्ट्री का है। बैलेंसिंग स्पिरिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी, तो बिल्कुल मैंने आपको बोला ही है कि स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल वे स्पिरिचुअलिटी में और थ्री डी और फाइव डी में आपको बैलेंस बनाकर चलना है गाइज। ये आपके लिए एडवाइस है, गाइडेंस है डिवाइन की, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो और नेगेटिविटी को दूर भगा दो। आपके अंदर से जो कुछ भी सरफेस हो रहा है, अपने partner को ज़्यादा याद अगर आ रही है तो उनको लव सेंड कर दीजिए, ठीक है। उनको परेशान मत कीजिए, उनको स्पेस दीजिए और अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए। Take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी।